अंदरने साल हो गए सर रोड को बनते हो गए तो अब तक रोड के हालत जैचे की वैसे ही ज़िए तो आपको क्या लगते है आप कौन जीम बार है इसके लिए तो मैं सीधा सीधा गृफ को ही बोलना चाहूँगा क्योंकि उनके अंडर अगर जे काम आ रहा है तो उनको प्रॉ इससे टाइम टू टाइम करना चाहिए अब देखो कटिंग हो रहा है तो अपेल है इतना डश्ट होट रहा है पत्ते बोद्दे बगे रहा है पूरे के पूरे डस्ट से बर चुकी है तो मेरा यह पील है कि कम से कम जी जो मेन प्लेस है कम से तो पहले कंपलीड किया जाए आप मसलोथ में कर चलो करिए कोई प्रॉब्लम नहीं है वह भी होगा लेंगे कम से पुब्लीक प्लेस इसे थोड़ा पहले करना चाहिए इतना फरे कहीं नहीं पढ़ रहा है इसके लिए पुब्लिक तो बिल्कुल भी नहीं है इसके लिए तो गृफ ही आएगा क्योंकि उनके अगर वो गृफ काम करवा रही है किसी कॉंट्रेक्टर को काम दे रही है तो उनका सबसे पहले जी रहता है कि उनको देखना चाहिए उनको का कमी था शाहिए उनकों ने अच्छे से कंप्रेस नी करी ती जो नीचे मिटी डाली जा लेकिन वह उनकी कमी है ना क्रोडों रुपया हमारे हम घ्रीब लोगों को खरिच करने के बाद तो उनकों ने वह ऐसी हालत की हुए देखिए जो ड़ाई किलोमेटर का स्कैच है उस कम से कम ऐक आदी बार वाके चेक किया जाए तो सर मैं काफी पांच शे सालों से इस रोड पे सर मैं और नाच से चलता हूं सर ड्रैवरों में सर पेशे से लेकिन सर इस रोड की इतनी खस्ता हालात है इतनी बुरी कंडिशन है कि सर जब हम सुब घर से निकलते हैं अर नाच पहुंचते हैं, सर हमारी शकल पहचानी नी जाती है, सर इतना दूल, इतनी मिटी, कि सर बोली नी सकते हैं कि इस रोड की कंडिशन क्या है, सर आप देखे खड़े, आप यहां से देखे, कि मसलोत में जाईए, पीछे जाईए, सर जगा जगा काम लगा है, बुरी हलात है सर इस रोड की, सर रोड बहुत ही खराब है, की की चो शुटे मुठे भी की इस रोड के पूर नास की घुटे नहीं क्यूंत है 2009 चुनल आखे एक लिद सरी में ऋब चैने थानीक कर रहे हैं और भीा। है जब भी गाडिए आती है घ्जाडि फास्ट आती है तो जितना फी डेस्ट है हमारे दिकान के अंदर चला जाता है और बदकान दिकान चनर जितना पिसमान था वह खराब हो चुका और पानी गृफ वाले पानी एक टांब डालते हैं तो उसकी जादा हमको जे डेस्ट की प्राब्लम है जादा डेस्ट की बज़ा से हमारा समान है जो खराब होता है